हम लोग कल पढ़ रहे थे कि भारत में तुर्की सल्तनत की स्थापना कैसे हुई और पहला जो दिल्ली दिल्ली सल्तनत है उसकी स्थापना कैसे कुतुबुद्दीन मोहम्मद गोरी और कुतुबुद्दीन ऐबक ने मिलकर किया। आज हम लोग जो पढ़ेंगे वह यह कि सबसे पहला वंश है गुलाम वंश। सबसे कल पहला वंश कौन सा है? गुलाम वंश। इस, इसको दास वंश भी कहा जाता है। सबसे पहले इतिहासकारों में इस नाम को लेकर मतभेद है। गुलाम वंश का शासन 1206 एडी से लेके 1290 एडी तक, कुल मिला के चौरासी वर्ष तक शासन रहा। इसमें कुल मिला चौरासी वर्ष तक शासन किया, कुल मिला के ग्यारह शासक हुए और ग्यारह शासक तीन वंश के थे। कितने वंश के थे? तीन वंश के थे। पहला वंश था कुतुबुद्दीन ऐबक का वंश, दूसरा वंश था इल्तुतमिश का वंश, इल्तुतमिश वंश। इल्तुतमिश वंश को समसनी शमसी वंश भी कहा जाता है। और तीसरा था बलबनी वंश। और तीन वंश के राजा थे, कुल मिला के ग्यारह राजा हुए। कुछ राजा कुतुबुद्दीन कुत ऐबक के वंश वंश के थे, कुछ राजा इल्तुतमिश के वंश के थे, कुछ राजा बलबनी वंश के थे। तो ये तीनों जो थे एक ही वंश के नहीं थे, तीनों अलग अलग वंश के थे। और इन ग्यारह में तीन शासक ही दास थे। इस ग्यारह शासक में तीन शासक ही दास थे। कौन कौन दास थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक दास थे, इल्तुतमिश दास थे और बलबन दास थे। लेकिन ये तीनों शासक जो हैं राजा बनने के पहले ही दासता से मुक्त हो चुके थे। तो फिर इतिहासकारों का कहना है कि आखिर इस वंश को हम गुलाम वंश कैसे कह सकते हैं? फिर शरीयत में किसी गुलाम को या दास को राजा बनने का कोई अधिकार नहीं है। तो फिर यह खोजा गया कि आखिर इस वंश का नाम क्या रखा जाए। तो कुछ इतिहासकारों ने इसे इलवरी वंश कहा, इलवरी वंश। लेकिन इलवरी वंश में सिर्फ इल्तुतमिश जो था वह इलवरी जाति का था। कुतुबुद्दीन ऐबक भी जो था वह इलवरी तुर्क नहीं था और बलबन भी कुतुबुद्दीन ऐबक बलबन भी जो था वह इलवरी वंश का नहीं था। बलबन दावा तो करता था कि मैं इलवरी तुर्क हूँ, लेकिन वो था नहीं वास्तव में, जो समकालीन स्रोत हमें कहते हैं। तो सिर्फ जो है इल्तुतमिश ही इलवरी तुर्क था। तो सिर्फ एक वंश के आधार पर हम इसे इलवरी वंश का भी नहीं कह सकते हैं, इलवरी तुर्क भी नहीं कह सकते हैं। कुछ इतिहासकार इस वंश को आरंभिक तुर्क वंश कहते हैं, आरंभिक तुर्क वंश कहते हैं। और कुछ इसे आदि तुर्क कहते हैं, कुछ इसे आदि तुर्क वंश कहते हैं। लेकिन फाइनली अंतिम में इस निष्कर्ष पर आया गया कि इस वंश का नामकरण सबसे अच्छा है मामलुक वंश। सबसे अच्छा क्या है? मामलुक वंश। मामलुक वंश का अर्थ हुआ कि मामलुक वंश और दास में अंतर है, मामलुक और दास में अंतर है। दास जो होता है वो जन्म से ही दास होता है, लेकिन मामलुक जो था वो जन्म से स्वतंत्र होता है, जन्म से स्वतंत्र होता है। या कुतुबुद्दीन ऐबक हो या इल्तुतमिश हो या बलबन हो, ये सभी जन्म से स्वतंत्र थे, इसलिए इनको, इस वंश को मामलुक वंश कहा गया। दो, इस गुलाम वंश का सबसे सही नामकरण क्या है? मामलुक वंश। अगर आपसे पूछा जाए कि गुलाम वंश का सबसे सही नाम क्या है तो आपका जवाब होगा मामलुक वंश। क्यों होगा? क्योंकि ये जन्म से दास नहीं थे, जन्म से स्वतंत्र थे, बाद में ये दास बन गए या गुलाम बन गए। मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा। अब यह हो गया इस वंश का नामकरण। इस वंश का नामकरण मामलुक वंश है या गुलाम वंश है। गुलाम वंश इसलिए यह कि जो तीनों जो राजा थे इस राज मतलब गुलाम वंश के जो तीन प्रसिद्ध राजवंश थे उसके अंतर्गत वो तीनों जो थे गुलाम थे। बल कुतुबुद्दीन ऐबक हो, कुतुबुद्दीन ऐबक हो या इल्तुतमिश हो या बलबन हो, ये तीनों गुलाम थे, इसलिए इसको गुलाम वंश प्रचलन में कहा जाता है। लेकिन इसका सही नाम मामलुक वंश ही होगा। अब मामलुक वंश का संस्थापक कौन है? अगर आपसे क्वेश्चन आ गया गुलाम वंश का संस्थापक कौन है, दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कौन है और तुर्क वंश का, तुर्क साम्राज्य का संस्थापक कौन है, तो आपका एक ही जवाब होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। कोई दिक्कत नहीं मेरे ख्याल से, कुतुबुद्दीन ऐबक ही जवाब होगा आपका। अब है कुतुबुद्दीन ऐबक, आपको पता ही होगा कि कुतुबुद्दीन मोहम्मद गोरी का दास गुलाम था, मोहम्मद गोरी का दास था, मोहम्मद गोरी का गुलाम था। देखिए मोहम्मद गोरी का नाम मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी भी है और शिहाबुद्दीन, शिहाबुद्दीन मोहम्मद महमूद गोरी है, शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी भी है, ठीक। ये दोनों नाम उसी का है, मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी, शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी या मोहम्मद गोरी, नाम एक ही है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था मोहम्मद गोरी का गुलाम था। मोहम्मद गोरी का दो और गुलाम था जो इम्पोर्टेंट था, एक गुलाम था कुबाचा और दूसरा गुलाम था आपको यलदौज, कुबाचा यलदौज। यलदौज की जो बेटी थी उसका शादी हुआ था कुतुबुद्दीन ऐबक से, और कुतुबुद्दीन ऐबक की जो बहन थी उसका शादी हुआ था कुबाचा से। क्लियर? मतलब कहने का अर्थ कि सभी जो थे एक संबंधी भी थे, कुबाचा हो या यलदौज हो या आपका कुतुबुद्दीन ऐबक हो, ये तीनों आपस में संबंधी भी थे, तीनों आपस में संबंधी भी थे, रिलेशनशिप में भी थे, और तीनों मोहम्मद गोरी के विश्वासपात्र विश्वासपात्र गुलाम थे और सेना नायक थे। जब मोहम्मद गोरी की मृत्यु 1206 में हुआ, जब वो पंजाब से लौटकर गजनी जा रहा था, तो वहीं रास्ता में आपको अफगानिस्तान में एक जगह है दमयक, दमयक में अफगानिस्तान की जनजाति है खोखर, ने मोहम्मद गोरी को मार दिया। जब मोहम्मद गोरी को मार दिया तो मोहम्मद गोरी का अपना कोई पुत्र नहीं था, तो यही तीनों जो विश्वासपात्र सेना नायक थे मोहम्मद गोरी के, कुबाचा, यलदौज और मोहम्मद गोरी के बीच में राज्य का विभाजन हो गया। तो कुबाचा जो है मुल्तान और सिंध का शासक बन गया। अब यलदौज जो है गजनी का शासक बन गया। यल यलदौज गजनी का शासक कैसे बना यह मैं बता देता हूं। मोहम्मद गोरी का एक भती, मोहम्मद गोरी का अपना तो कोई बेटा था नहीं, भतीजा था गयासुद्दीन महमूद। क्या नाम था उसका? गयासुद्दीन महमूद। ये गयासुद्दीन महमूद क्या किया कि यलदौज को गजनी जो है दे देता है, गजनी का शासक बना देता है। गयासुद्दीन महमूद अपना शासन यलदौज को दे देता है, वो शासन का भार खुद नहीं लेता है। लेकिन यलदौज का इंटरेस्ट क्या है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है पंजाब, दिल्ली और जो भी पूरब के जो बंगाल, बिहार, बंगाल, राजपूताना, इस सब पे इसका अधिकार था। तो यलदौज की इच्छा थी कि हम जो है लाहौर पर भी कब्जा कर लें, तो उसने पंजाब पर आक्रमण कर दिया यलदौज ने। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो लाहौर ये सब का शासक था, वह उसके बीच में यलदौज और कुतुबुद्दीन ऐबक के बीच में लड़ाई हुआ और इसमें जो है यलदौज पराजित हो गया। जब यलदौज पराजित हो गया तो गयासुद्दीन महमूद को फिर से जो है गजनी का शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने बना दिया। और 1208 एडी में गयासुद्दीन महमूद से दास्ता का मुक्ति पत्र ले लिया, दास्ता का मुक्ति पत्र ले लिया।
अब जो है कुतुबुद्दीन ऐबक 1208 एडी में जो है स्वतंत्र हो गया। गोरी जो उसको, गोरी का गुलाम था उससे यह स्वतंत्र हो गया। लेकिन यलदौज जो था गजनी में काफ़ी पॉपुलर था, तो यलदौज जो है फिर से गजनी का शासक बन गया। यलदौज जो है फिर से गजनी का शासक बन गया। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने क्या किया कि राजधानी जो है वह लाहौर को बना लेता है। कुतुबुद्दीन ऐबक राजधानी कहाँ बनाता है? लाहौर को। क्यों? क्योंकि वह गजनी पर नियंत्रण कर सके। इस प्रकार वह कुबाचा का समस्या का समाधान कर लिया। लेकिन इधर पूरब में बंगाल में भी काफ़ी डिस्टर्ब हो रहा था। मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद मोहम्मद गोरी ग्यारह सौ चार में एडी में जब चंदावर का युद्ध करता है और फिर वह जयचंद को पराजित करके बनारस तक, बनारस के मंदिर को लूटता है। उसके बाद बख्तियार खिलजी नामक एक सेनानायक बिहार और बंगाल को जीतते हुए आगे बढ़ता है। लेकिन बंगाल में जो है बख्तियार खिलजी का जो हत्या अली मर्दान कर कर देता है। अली मर्दान खान नामक एक व्यक्ति कर देता है। अली मर्दान खां, अली मर्दान खां बख्तियार खिलजी का हत्या कर देता है और बंगाल पर अधिकार कर लेता है। लेकिन अली मर्दान खां को भी एक शेर खां नाम का व्यक्ति है, वो जो है इसको कैद कर लेता है अली मर्दान खां को। अली मर्दान खां भागते हुए किसी प्रकार वो कुतुबुद्दीन ऐबक के पास पहुंचता है और मदद मांगता है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है अवध का गवर्नर है रूमी, रूमी अवध के गवर्नर रूमी को कहता है कि तुम अली मर्दान खां को मदद करो। और फिर अवध का गवर्नर रूमी ने अली मर्दान खां को बंगाल का गवर्नर बना दिया। इस प्रकार बंगाल का समस्या भी समाप्त हो गया, पश्चिम का भी समस्या समाप्त हो गया और पूरब का भी समस्या समाप्त कर लिया। इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपना एक तरह से कह सकते हैं कि विवेक का परिचय दिया और दोनों समस्याओं को ऐसा समाधान किया कि व्यवहारिक कूटनीति या व्यवहारिक बुद्धिमत्ता का परिचय दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से लेकर 1210 एडी तक शासन किया। ज़्यादा दिन तक इसका शासन नहीं था और लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। लेकिन इंद्रप्रस्थ को इसने सैनिक मुख्यालय बनाया, इंद्रप्रस्थ को सैनिक मुख्यालय बनाया। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था कुरान उसको पूरा याद था, इसलिए इसको कुरान ख्वा भी कहा जाता है, कुरान खवा, क्योंकि कुरान जो है इसको पूरा याद था। उसको लाल बख्श भी कहा जाता है, लाल बख्श भी कहा जाता है। क्यों लाल बख्श कहा जाता है? क्योंकि ये बहुत ही दानी व्यक्ति था।
इसको पील बख्श भी कहा जाता है। पील बख्श क्यों कहा जाता है? क्योंकि हाथी जो है का दान करता रहता था, इसलिए इसको पील बख्श भी कहा जाता था। इसके दरबार में दो इंपॉर्टेंट विद्वान रहते थे, हसन निजामी। हसन निजामी ने ताज उल मासिर लिखा था और दूसरे थे फ़ख्र ए मुदब्बिर, इनके दरबार में रहते थे फ़ख्र ए मुदब्बिर। क्लियर? कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस्लामी स्थापत्य का भारत में शुरुआत किया और दिल्ली में एक जगह है मेहरौली, वहाँ पर कुतुब मीनार बनाया। कुतुब मीनार बनाया। किसके याद में बनाया कुतुब मीनार? तो एक चिश्ती संत थे ख्वाजा बख्तियार काकी, ख्वाजा कुतुब, ख्वाजा कुतुब बख्तियार काकी, सॉरी ख्वाजा बख्तियार काकी के नाम पर कुतुब मीनार का निर्माण करवाया था। और पहला जो है कुव्वत एक मस्जिद, इस्लामी स्थापत्य का भारत में पहला मस्जिद बनाया, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद ये भी बनाया था। पृथ्वीराज चौहान का जो किला है राय पिथौरा, उसी किला किला में इसने इस मस्जिद को बनाया था। अजमेर में एक महाविद्यालय था और इस महाविद्यालय को संस्कृत महाविद्यालय था और इस महाविद्यालय को बनाया था चौहान शासक के विग्रह राज विशलदेव चतुर्थ। उसी को तोड़ के इसने अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया था, अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया था। पहले कहा जाता है कि यह महाविद्यालय से पहले संस्कृत महाविद्यालय भी था, कोई कोई कहते हैं कि विष्णु मंदिर था, कोई कोई कहते हैं कि ये विष्णु मंदिर था। तो ये कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक का भारत में स्थापत्य के संबंधी में कुछ काम है जो आप लोगों को दिमाग में रखना चाहिए, माइंड में रखना चाहिए, परीक्षाओं में पूछा जाता है। 1210 एडी में जो है, 1210 एडी में लाहौर में एक खेल है चौगान। चौगान पोलो टाइप का खेल है, घोड़ा पर चढ़ के खेला जाता है। उसी घोड़ा से ये गिर गया और लाहौर में इसकी मृत्यु हो गई और लाहौर में ही इसको दफना दिया गया। उसके बाद तुर्क अमीरों ने क्या किया कि 1210 एडी में लाहौर की गद्दी पर इसका एक पुत्र था आराम शाह, उसको गद्दी पर बैठा दिया। लेकिन आराम शाह उतना योग्य शासक नहीं था और कुतुबुद्दीन ऐबक की बेटी का शादी हुआ था इल्तुतमिश से।
इल्तुतमिश से। और इल्तुतमिश ने शीघ्र ही आराम शाह को पराजित करके युद्ध की लड़ाई में और लाहौर की गद्दी पर कब्जा कर लिया। और इस प्रकार से इल्तुतमिश अब जो है कुतुबुद्दीन के वंश का शासन समाप्त हो जाता है और फिर इल्तुतमिश वंश का शासन शुरू होगा। कुतुबुद्दीन वंश में दो ही राजा हुए, कुतुबुद्दीन खुद एवं खुद और आराम शाह। उसके बाद इल्तुतमिश वंश शुरू हो जाता है। इसी के साथ यह वीडियो मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। इल्तुतमिश वंश के साथ मैं आपको आगे पढ़ाऊँगा। धन्यवाद।